कि अच्ट करते हैं आज का लेक्चर आज हमने पढ़ना है बूस्ट्राइब के अंदर ग्रेट सिस्टम ठीक है तो ग्रेट सिस्टम एंड बेक पॉइंट तो सबसे पहले तो आपको ब्रेक पॉइंट को समझना है कि प्रेक पॉइंट होते हैं वहां से लिंक उछा लेतेे हैं मेरे पास उरहिए श्री लिंक लगा है है आपको पते ही कारते हैं है जैसे कि हम आगे चंद कंपोनेंट्स यूज करेंगे या नेव बटन टाइप जो काम होता है को बटन प्रेस करते हैं कोई चीज पर फॉर्म होती है बूस्ट्राइब के अंदर तो उसके लिए हमें स्क्रिप्ट होती है ठीक है तो फैर आज हमारा यह टॉपिक नहीं है है यह यह मेरा कंटेनर है को कंटेनर क्या रखता होते है साइड एं का रखेंसे सपस्पेस ले लेता है हम इसको थोड़ा से कंटेनर से थोड़ा घ्रियता है ओर यह कब तक मर्जन चलते है जब तक कि स्मॉस्क्री नहीं होती तो small screen तक वो margin लेके रखता है तो आप इसके अंदर हमें breakpoints चाहिए हो breakpoints होता है कि आप पूरी screen के मताबग अपने content को manage कर से कि तो जो आपके पास breakpoints use होते हैं bootstrap के अंदर वो आपके पास होता है small, medium, large, extra large and extra extra large यानि डबल action तो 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 आपके पास होता है small screen आपकी 576 fix या इससे भड़ी होती है कहां तक 768 तक और medium की क्या है 768 से लेके 768 include है medium में वहां से लेके 991 तक तो आप अपने इन pixel के हिसाब से manage कर सकते हैं किसी की चीज को break कर सकते हैं ब्रेक कैसे कर सकते हैं मिसाल के तोर पे यह मेरा container है यह मेरा small screen पे जाके container से हटता है वरना यह container ही है side से space छोड़ रहा है न तो यह small screen से उपर container ही है अब मैं इसको break करना चाहता हूं मैं कहता हूं कि large medium device के पार यह container खतम हो जाए तो मैं क्या करूँगा मैं इसको यहां पर break point दे दूँगा medium md medium device तो medium device से उपर आप container behave करो जैसे medium से नीचे आओ container को हटा दो तो refresh किया यह हमारा अभी medium device चल रही है जैसे हम medium से नीचे आए जैसे medium से नीचे आए पहले यहां पर जाकर होता है अब यहां पर देखे जैसे medium से नीचे आए मेरा container खतम इसको हम बढ़ा भी सकते हैं बढ़ा कैसे सकते हैं अगर मैं इसको प्रेदूं लार्ज स्क्रीन तक आपने container रहना है तो लार्ज स्क्रीन हमारे यहां तक क्या है गो देखे तो हमारे breakpoint की वज़ए से वह container खतम हो गया हमने container को breakpoint दे लिया लार्ज तक आपने as a container behave करना है और उसके पास आपने क्या करना है इसको normal position में ले आना breakpoints हम और भी बहुत सी जगह पर use कर सकते हैं लाइक जैसे हमने इसके अंदर padding डाल ली है अभी के लिए मैं अगर इसके अंदर padding डाल हूँ padding five तो आपको यह padding नदर आ रही है काफस आ रही है अब हम इसके अंदर breakpoints डाल सकते हैं कैसे मैं इसके प्यास करता हूं कि भाई padding आपकी large screen पर five हो और large से नीचे क्या हो वो उन्हें नहीं बताई तो refresh करते हैं लाइज से screen हमारी five है हम जैसे अपना large से नीचे है तो हमारी वो padding की खतम और हमारा container वाला भी खतम है क्योंकि हमने यहां पर भी LG दिया हुआ ठीक है अब जुरूरी नहीं कि आपने container LG कर लिया तो आप आप जैसे मर्दी breakpoint को adjust करें मैं इसको MD कह देता हूं कि आपने medium device तक five दी रहने तो अभी यह medium device चल रही है अब container देखें मारा खतम हो चुता है वो large screen पर था और padding हमारी medium device तक है तो medium device पे हम आए तो हमारी padding भी खतम हो गई ठीक है तो इससे कहते है आपने रहे तो breakpoints के बाद हम चलते हैं मैं इसको खतम कर रहा हूं मैं इसका breakpoint नहीं चाहता तो इसको भी खतम कर लेते हैं यहां पर मैं container बनाने लगा हूं सुझी तो normal position में हम आ गए अब हमने बढ़ना है great system तो very very important what is great system great system is that के आपने दो तीन या चार जितने भी डिब हैं वह आमने सामने लेके आये हैं आप for example हम यहां पर तोड़ा सा बना लगते हैं draw करके यह आपको पस एक div है यह दूसरा div है यह तीसरा div है यह आप आमने सामने लेके आये हैं ठीक है अब आप सामने सामने कैसे लेके आपते हो फूरी screen पे और इसके अंदर break points कैसे डालने हैं जैसे के आपकी screen आप कहते हो कि मेरी screen large हुई तो सिर्फ यह वाले दो जो यह वाले दो हैं यह नजर आए और यह वाला नजर ना आए यह वाला नीचे आ जाए तो यह break points हैं हम break points को भी manage करेंगे grade system को भी तो इसको manage करने से पहले आपने एक वाद याद रखनी है कि कोई भी container आपक कोई भी container 12 column में consider होता है bootstrap की नजर में container में कि अभी आपकी body एक container है ना यह मेरी body है यह container है तो अब मुझे क्या करना है इसके अंदर assume करना है कि यह मेरे 12 column है 5 6 7 8 9 10 11 पर 12 तो 12 column हमारे पास होते हैं यह equal होते हैं वैसे मैं समझाने के लिए छोटे पड़े कर दिये तो 12 column आपके पास यह होते हैं अब आपने जितने अपने box बताने हैं उनको बताना है कि कितने column का box बनाना है अब मुझे यह box जाईे कितने column का होगा है एक दो सी सी चार चार column का फिर मैं कहता हूं कि मुझे यहां पर एक box जाईए यह तो यह कितने column का होगा यह एक जाईए यह कितने column का यह दो column का तो यह दो ले रहे है और यह चार ले रहे है छे होगे पीछे कितने बचे छे इसको मिल गए तो 12 वह आपने किसी भी तरह पूरे करने थीक है तो इसको हम practically करके देखते हैं तो जब भी आपने grid system बनाना है तो grid system बनाने से पहले आपने container fluid यह container बनाना लाजमी है वरना scroll आ जाएगा तो यह आपके हैं कि आप container बनाते हैं यह container fluid बनाते हैं जो आपको required है आप मैंने container fluid बना लिए है उसके मेरे आप लिगा कि अफने रॉर्व को कर चलते हो से चलते हो एक श्रुम कर देज कि लाउगे इस Anda कि रेजा अगल गॉल लिख रहा हूं वो गॉल से automatically आमने सामने आ जाएंगे मैं इनको एक दे देता हूं पीजी सक्सेस तो मैं ऐसा करता हूं एक बीजी सक्सेस का बनाता हूं और एक जो है वो वाइट छोड़ देता हूं मैं इसे चोड़ देता हूं दो बन गए अब कितने बनाने मुझे मेरी एक रोव में कितने आ सकते हैं त्वेल्व आ सकते हैं तो चार छे आठ दस बारा तो बारा फॉलम आपके यहां पर आ गए स्वैलिंग जोलत है तो आप अब देख सकते हैं कि आपके कितने कॉलम बन गे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो तस क्यारा बारा बारा कॉलम आपके बन चुके ठीक है अब यह इक वली आपने सामने आ रहे हैं आप इसके अंदर जो वर्जी डालें पी डालें एच बन डालें जो बगर च्छोटे छोटे इह तो मैंने आपको समझाने के लिए बना आया रहे हैं अब हमें क्या करना है अगर चाहता हूं मेरह एक यहां तक को तो यह यह जितने कॉलम बल रहे हैं मैं उसको क्याद हूँ कि आप इतने कॉलम लेने हैं शॉसरा एक डीव जो शिक्स कोलम का हो और पीछे एक बचा है वह आप लोग फॉर कोलम नहीं तो यह अब कितने होगे एट एट और शिक्स यह तो ज्यादा होगे ना तो हमें क्या करना है कि तीन ता कर देना ज्यादा होंगे तो वह आटोमेटिकली नीचे वाले लाइन पर चले जाए दो यह भी हम एक बार करके दिखाता हूं आपको तो यह ज्यादा ले लिए यानि के चार और च्छे दस और चार चोदा होगे दो एक्स्ट्रा होगे अब देखना यह क्या होगा अब क्या हुआ हुआ अच्छा इनके अंदर हमने लिखा कुछ भी नहीं है शोरी अब देखो हुआ क्या है यह आपका चार कॉलम और इसके बाद इसने आपके लिए इसको भी हम तलब दे देते हैं आपको ज्यादा पता चल जाएगा पीजी जाट जाट जाते हैं इसको अब इसके आगे स्पेस बची दो कॉलम की लेकिन हमने आगे वाला डिक कितना बना चार कॉलम का वो इस लाइन पर नहीं आ सकता तो दो वो नीचे वाली लाइन पर आ गया ठीक है तो आपने खास खीयाल रखना है कि आपके एक रोग के अंदर 12 कॉलम की पूरे हो रही हूं तो हम वापस आते हैं इसको 3 कर देता हूं मैं इसको भी 3 कर देता हूं अब यह equally आ अच्छा आप ऐसा भी कर सकते हैं कि दिर्म्यान वाले को अगर मैं ना पुता हूं पिर भी सेम रहेगा क्या होगा यह 3 और यह 3 6 होगे बाकी जितने बचेंगे वो दिर्म्यान वाले को जिसको नहीं डिफाइन किया हमने वो उसको मिल जाएंगे ठीक है और यह ऐसा भी हो सकते है जुरूरी नहीं कि आपने इसकी लगाने मैं उपर वाले के 3 हटा देता हूं अ आप ऐसा भी कर सकते हैं अगर आपको चाहिए यह 7 का अब आप चाहते हो कि यार जो बाकी स्पेस बची है वो इक्वली डिवाइड होगे अब 7 के अलावा कितने बचते हैं 5 अब 5 को हम 2 में डिवाइड तो नहीं कर सकते तो उस केस में हम क्या करेंगे हम उसको वैसी छोड देंगे वो खुद ही जितनी स्पेस बचेगा बचेगी वो खुद ही ले लेगा इस तरीके से वरना हमें पुद अगर बताते हैं तो हमें यह दो का यह एक तीन का बनाना पड़ना तो फॉप को हम इक्वली दो में डिवाइड नहीं कर सकते ना पॉइंट में आएगा तो इसके अंदर होते नहीं है क्लिर हो गया तो अब हम चलते हैं ब्रेक पॉइंट पर इंका फाइदा क्या है अभी तो यह आप स्मॉल स्क्रीम करें चोटी करें बड़ी करें यह उतनी ही यह आपके दिव उतनी ही रहेंगे लेकिन हो सकता है हमारा कॉंटेंट इनी के अंदर जो खड़ा है वो फराब हो रहा हूं तो हम इसको ब्रेक करवाएंगे प्रेक पॉइंट के जरीए तो वो कैसे करवाएंगे मैं इसको कहा देता हूं कि आपने इंडीड़ाइस पे पर एंडीड़ाइस पर 7 कॉलम लेने है और आपने एंडीड़ाइस पर यह जो भी 7 के बाद जो उपलव को जितरा बचे का आपने वही लेना है एंडीड़ाइस पर तो MD से नीचे आओगे तो आपने ये column वाला system तोड़ देना है अब आपने देखना है इसके अंदर तो अब जैसे हम यहां पर हमारी MD devices से नीचे आए तो हमारा great system तोड़ गया क्या लगाया था कि MD devices तक आप column वाला system follow करो जैसे ही आप MD devices नीचे आओ तो आप column वाले system को भूल जाओ यानि पूरा पूरा div ले लो जैसे हमारे पास block होता है ठीक है तो यह हमारे पास एक great system की powerful example है अच्छा इसके अंदर हम और भी ऐसा कर सकते हैं हम क्या सकते हैं कि screen पर तक 7 लेने जैसे लार्ट से नीचे आओ आपने अपना grid तोड़ देना है column वाला system तोड़ देना बट इनको मैंने कहाया कि आपने नहीं तोड़ ना ठीक है तो अब देखते हैं अब जैसे हम LG से नीचे आएंगे यह मैरा 12 का हो गया अब यह दोनों भी हो गए उसकी व मुल्टिपल मीन के LG devices पर आपने automatically column लेने और MD devices पर आपने क्या करना है अच्छा जी MD devices पर मैं इसको कहाता हूं आपने six column लेने और इसको मैं कहाता हूं आपने भी six column लेने ठीक है तो अच्छा जी अभी क्या हो रहा है यह विड़पड हो रही है तो कि यह seven ले रहा है अच्छा इसको हमने ब्रेकवांड नहीं दिया फॉल एल्जी वाला ठीक है अब यह एक ओली आगे अब यह लार्ज स्क्रीन पर क्या कर रहे है seven के बाद जितना बचेगा यह half of divide करें दोनों आपस में बट seven लार्ज स्क्रीन के बाद क्या होगा यह seven वाला तो पूर जाएगा यह पूरा 12 में पूरे block में consider हो जाएगा बाकी जो बचेगा उसका क्या होगा उसको हम देख लेते हैं अब देखें यह आपका क्या कर रहा ह six ले रहे और यह आपका six ले रहे ठीक है यह पुल पुल आप नहीं ले रहे क्या हमने इनको बताया हुआ है अब जैसे ही हम जाएंगे क्वह उसे device से नीचे मिडियूम से क्योंकि यह मीडियूम तक हमने दिया है ने आपने मिडियूम तक six column का रहना है तो जैसे ही हम मिड हो जाएगे अच्छा अब एक क्वेस्टन है कि यह उपर वाली लाइन पर यह नीचे वाली लाइन पर एक लाइन में क्यों नहीं आ रहे इसको फोरी इसके बाद डाल दे अब यह सही बहेव करेगा इसका हम सक्सेस की बजाए हम उसको कर देते हैं तो अब देखो अब सही है अब लार्ट स्क्रीन पर आपका ग्रेड इसका टूट गया इसने 12 कॉलम पूरे ले लिए ठीक है और इनको मैंने क्या कहा था कि लार्ट स्क्रीन के बाद आपने क्या करना है आपने हाफ हाफ हो जाना है यारी 6-6 कॉलम ले लेने अब वो अपनी बात पर पके अब जैसे ही यह भी मीडियूम डवाइस नीचे आएंगे तो यह भी 12 हो जाएंगे समय लगी तो यह ग्रेड सिस् दो दो चार चार के 12 में से चार के 8 पचे और 8 यह दर्म्यान में आगे और इसका ग्रेड सिस्टम क्या कि जैसे स्क्रीन इस तरह हो यह साइड़ों वाले उड़ जाए या तो यह उपर आ जाएंगे यह हाइड हो जाएंगे ठीक है आप हाइड भी कर सकते हैं ब्रेक पॉइ पर तो मैं इसको कहा दता हूं कि आपने कोई भी चीज अगर आपने हाइड कर दी है तो आप कहा सकते हो इसको डिस्प्ले आपके पास जो होना चाहिए मेडियम डवाइस पर वो क्या होना चाहिए स्मॉल डवाइस पे तक हो बंग्स एम अगर यह वर्ट करें तो अच्छा यह कुंप के अभी ब्रॉड राइस तो अगर मैंاس कुला दो के शमल डवाइस वीख से क्रक्र क्या होना चाहिए üzदतं पर आपको medium या medium device से उपर आपका block inline block होना चाहिए ठीक है आगया यह अब जैसे हम इसकी screen छोटी करेंगे यह देख रहे हैं यहां तक चल रहा है क्योंकि अभी medium device है हमने small devices पर पहा है तो जैसे small device पर हम जाएंगे वो कतम गायब हो गया ठीक है तो यह breakpoints की power है and plus grid system की तो अभी हम थोड़ा सा और इसको मजीद पढ़ाते हैं अपने topic को मजीद यह है कि यह जो हमारा यह box है let's go इस box को हम ले ले लेते हैं यह वाला यह वाला warning वाला seven वाला अब इसके अंदर मजीद मैं दो box चाहता हूं दो box चाहता हूं वो box क्या हूं वो box यह large screen पर चल रहा है न वो box small screen तक six six column के रहें यानि के equally वो small screen तक रहें इसके अंदर जो दो डिव मेरे पड़े हूं तो मुझे फिर इसके अंदर grid system बनाना पड़ेगा इस warning वाले div के अंदर वो मेरे grid system भी 12 column का ही consider होगा अब क्योंकि उसकी screen यहां से शुरू होगी और यहां पर end होगी लेकिन column उसके भी 12 ही होगे वो उसका पूरा यह वाला box 12 column में divide हो जागा तो हमें क्या करना है मुझे यहां पर एक और grid system चाहिए तो मैं कहूंगा div row एक और row है इसके अंदर इस div के अंदर इस वाले div के अंदर तो इसको मैं कहूंगा कि आप भाई एक बनाओ जो column ले कौन से device पे small device तक 6 ठीक है अब इसको हम कोई color भी देते हैं जी secondary देते हैं इंसाइड और इसको हम vg secondary की जगा के इंको देते हैं तो यह हमारा inside grid ready अब हम इसको देखते हैं अब यह हमारा main जो grid है उसका column है यह भी उसका column है यहां से लेंके यहां तक हाथ के पास वह वार्निंग वाला यह वाला div है ठीक है अब इस div के अंदर मैंने मजीद दो box बना दिये six six column के अब यह कैसे काम करेंगे यह ऐसे काम करेंगे कि जैसे हम जाएंगे large screen से नीचे आपने क्या करना है अब जैसे में large से नीचे आया यह अपना grid system भूल गया इसने क्या गिया six six column ले लिए अब जो यह वाला मेरा div था नीचे वाला वार्निंग वाला इसके अंदर फिर grid चल रहा था अब जो मेरा यह वाला div था अब वो 12 column पा हो चुका है क्योंकि हमने large screen से उपफर seven column लेने थे large से नीचे वो 12 column का हो चुका है यहां से लेके यहां तर अब उन 12 को वो अपने अंदर वाले div के grid के मताबक six six में divide कर रहा है और यह six six कहां तक चलेगा small devices तर अब यह inter grid खतम हो 12-12 column में हो गए divide बट यह दोनों किस पर काम करें small devices तो जब तक small device नहीं आती यह विचारे six six के ही रहेंगे तो जैसे हम small device से नीचे आए यह भी हमारे full column के div हो गया न्यच्टिट विव इसको सोरी जैसरी ग्रीड system यानि कि यी हमारा एक grade है उसके अंदर फिर ग्रेड सिस्ट्म आ गया इक हमारा nested grade हो गया वे चैसे काम करता है और इसके अदर bread points जो होते हैं वह किस तरह किसे हम देते हैं हम multiple works भी दे शकते होते हैं multiple कैसे दे जैसे यह वाले मेरे div के अंदर जो div grid है इसको मैं कहा सकता हूं कि small devices पे आपने 6-6 होने बड़ large devices पे आपने क्या करना है आपने 6-4 column का हो जाना है और आपने 4 के इलावा जितने बचे इतने का हो जाना है कितने बचे एट बचके न हाँ क्योंकि हमने इस div के 12 column पूरे करने चार और आठ 12 तो यह इसको फुल करेंगे यानि कि इसकी 100% width हो जाएगी इसकी तो यह किस पर काम करेंगे लाज क्रीम पे लाज क्रीम पे यह fork आओगा यह 8 का जैसे हम लाज से नीचे आएंगे तो यह 6-6 क हो जाएंगे तो इसको भी एक नदर देख लेते हैं अब यह हमारा div यह वाला पड़ा हो गया न तो हम जैसे ही कहें यहां पर अब देखें यह भी 6 का हो गया यह 6 का क्योंकि हमारी large screen से नीचे की बात हुई थी न तो large screen से नीचे वो यह वाला चलेगा 6-6 क्योंकि medium का तो क वो small वाला rule ही follow करेगा small से उपर मुझे 6-6 का column रहना है तो small से उपर 6-6 का column ही behave करें लिए clear हो गया और large screen पे वो 4 और 8 वाला scene follow करें लिए तो आप आपको grid system clear हो गया कोई किसी का question है तो वो मुझे बूल ले तो आपने अब इसको practice करनी है और assignment आप शेयर करने को हुआ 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 हुआ